बिहार के डीजीपी गुप्तेश्वर पांडे आपको याद तो होंगे ही। सुशांत सिंह राजपूत की मौत के बाद लगातार जिस तरह की जाँच हो रही थी मुंबई पुलिस के बर्ताव पर काफ़ी सवाल उठाए थे गुप्तेश्वर पांडे ने। उसके बाद वो सुर्खियों में रहे थे। लगातार उन्होंने कई ऐसे सवाल उठाए जो बहुत अहम थे। अब ये कहा जा रहा है कि बार बार ये बात आ रही है कि उन्होंने इस्तीफा दे दिया अपने पद से और वो चुनाव लड़ने वाले हैं बीजेपी की तरफ से, एनडीए की तरफ से बिहार में विधानसभा का चुनाव कर लड़ने वाले हैं और जैसे ही चुनाव की अधिसूचना जारी होगी गुप्तेश्वर पांडे इस्तीफा दे देंगे। दरअसल ये खबर इसलिए काफ़ी चर्चा में आई क्योंकि हाल के दिनों में शिवसेना की ओर से कहा गया था कि वो किसी राजनीतिक दल के लिए काम कर रहे हैं और विधानसभा चुनाव लड़ने की तैयारी में है। अब ये बात फैलाई गई, असलियत क्या है आपको बताती हूँ। सुशांत सिंह राजपूत की मौत के बाद, मिस्टीरियस डेथ के बाद सुर्खियों में आए डीजीपी, उन्होंने कई सवाल उठाए जिसका मैंने जिक्र किया और मुंबई पुलिस ने जिस तरह से दुर्व्यवहार किया बिहार पुलिस के साथ, उसका भी उन्होंने पूरा उसका नाम लिया, सबके सामने लाए और बहुत ज़बरदस्त तरीके से उन्होंने बातें रखी और चैनलों पर आकर के लाइव किया। उनकी उनकी वजह से मुंबई पुलिस को आलोचना का पात्र बनना पड़ा। जब चुनाव लड़ने की खबरों के बारे में गुप्तेश्वर पांडे से सीधा सवाल किया गया तो उन्होंने कहा ये पूरी तरह से अफवाह है, मैं फ़िलहाल अपने ऑफिस में बैठा हूँ और इस तरह की चर्चा बेबुनियाद है। मेरे बारे में इस तरह की अफवाहें लोग छः महीने से फैला रहे हैं जो आज की तारीख तक सच नहीं हुई है। लेकिन गुप्तेश्वर पांडे राजनीति उनको पसंद है, राजनीति से उनका लगाव है। वो तर्क में कहते हैं कि राजनीति से ही न्यायपालिका है, विधायिका है, संविधान है, देश है, लोकतंत्र है, <clears throat> हमारे देश के लभिष्ट है और चुनाव लोकतांत्रिक प्रक्रिया है। जाहिर है ये कहकर उन्होंने राजनीति में आने की अपनी पूरी संभावना को खारिज नहीं किया है, लेकिन उन्होंने ये कहा है कि अगर कोई इस्तीफा देकर राजनीति में जाए तो गुनाह क्या है, भविष्य में कुछ भी हो सकता है। आप क्या सोचते हैं डीजीपी गुप्तेश्वर पांडे के बारे में, ज़रूर बताएं। आप उन्हें बतौर डीजीपी देखना चाहेंगे या फिर राजनीति में चुनाव लड़ते हुए, ज़रूर बताइए कमेंट सेक्शन में। आपसे मुलाकात होगी अगले वीडियो में, फिलहाल के लिए बस इतना।